सूर्य ग्रहण आज रात से स्टार्ट होने वाला है। सूर्य ग्रहण की भारत में क्या स्थिति होगी, किन किन शहरों में ये दिखाई देने वाला है, साथ ही साथ एक प्रेग्नेंट लेडी को सूर्य ग्रहण के दौरान कौन-कौन सी गलतियों से बचना है और कौन-कौन से नियमों का जो है वो पालन करना है, जिससे ऐसा इंडियन ट्रेडिशन के अंदर मान्यता है कि जो बच्चा होता है उसके ऊपर बुरा प्रभाव पड़ता है। अगर जो बच्चे की माँ है वो प्रेगनेंसी के दौरान कह सकते हैं कि ग्रहण के समय जो नियम होते हैं उन नियमों का अगर पालन नहीं करती है तो। गाइस, इस वीडियो के अंदर जो भी नियम पालन करने के लिए आपको बताया जाएगा पूरी तरीके से आपके कंफर्ट जोन को देखकर मैं बताने वाली हूँ, जिससे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और अब आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरी प्रेगनेंसी के समय में भी तीन बार जो है वो ग्रहण आया था। मैंने कैसे कैसे किन नियमों का पालन किया जिससे बच्चा बिल्कुल स्वस्थ है, इस बारे में भी जानकारी दी जाएगी। ग्रहण की क्या टाइमिंग होगी, सूतक मान्य है या नहीं, इन पूरी जानकारी को देखने के लिए वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करती हूँ। मैं हूँ आपके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए हैं चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर वीडियो को आप लाइक कीजिएगा। जो सूर्य ग्रहण है, एक्चुअली इस दौरान अगर हम ज्योतिष शास्त्र की बात करें तो वो इस समय को एक कह सकते हैं कि ऐसा समय मानते हैं, एक अशुभ समय मानते हैं। इस समय कोई भी नया काम शुरू नहीं करते हैं, पूजा पाठ नहीं किया जाता है ग्रहण के समय। वो अलग बात है कि ग्रहण समाप्त होने के बाद आप बैठ के पूजा पाठ कीजिए, वो चीज़ें होती है, सब करते हैं। ग्रहण के दौरान एक प्रेग्नेंट लेडी को क्या खाना पीना चाहिए या नहीं? देखिए गाइस, प्रेगनेंसी एक ऐसा नाजुक समय होता है कि इस समय आप बिना खाना खाए पिए नहीं रह सकती हैं। आपको खाना पीना ये सारी चीज़ें खाना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होगा, आपके जो बच्चे की डेवलपमेंट पे होता है वो फ़र्क हो जाता है। इसीलिए प्रेगनेंसी के दौरान फास्टिंग करने से मना ही किया जाता है। अगर हम बात करें तो ग्रहण स्टार्ट होने से पहले आपको बंद कमरे में बैठ जाना है, अपनी लंबाई का धागा कट कर लेना है, हाथों में नारियल ले लेना है, भगवान का नाम लीजिए जिस भगवान में आप भरोसा करती हैं। साथ ही साथ सब्जियां नहीं काटनी है, फ्रूट नहीं काटना है और खाने पीने की सारी चीज़ों में तुलसी के पत्ते डालने हैं। पानी में भी आप तुलसी के पत्ते को डालिए और कोशिश कीजिए कि आप प्रेग-, आपकी प्रेगनेंसी चल रही है तो ग्रहण के समय आप बिल्कुल नहीं डरिए। अगर आप सोना चाहती हैं, नींद से सोना चाहती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाथों को पैरों को सीधा कीजिए और बाएं करवट में सोइए, लेफ्ट साइड में सोइए, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपके लिए ये बेस्ट पोजीशन सोने का होता है, बच्चे पे कोई भी प्रभाव इसका नहीं पड़ता है।
अब अगर बात किया जाए ग्रहण समाप्त होने के बाद आपको नहा धोआ लेना है। जिस भगवान की पूजा करना चाहते हैं आप पूजा कीजिए। जो धागा है उसे पानी के बहाव में डाल दीजिए या गमले की मिट्टी में आप डाल सकते हैं। साथ ही साथ आपको एक चीज़ और करना है, नारियल जो है वो सभी को प्रसाद के रूप में घर में आप दे सकती हैं, आप उसे मत खाइएगा। गाइज अगर हम टाइमिंग की बात करें तो ये टाइमिंग होगी रात को बारह बज के पंद्रह मिनट से ग्रहण स्टार्ट होगा और अगली सुबह यानी कि एक मई को सुबह चार बज के सात मिनट पे समाप्त होने वाला है। पूरा का पूरा तीन घंटा बावन मिनट के लिए लगने वाला है। I think आज इस वीडियो में मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया। अब भी कुछ पूछना है, कुछ रह गया है, then guys मुझे आप नीचे कमेंट कीजिए। Thanks for watching, तब तक के लिए bye bye and take care.